बच्चों, कक्षा 11 भारत भौतिक पर्यावरण, इस पुस्तक के बच्चों चैप्टर नंबर दो, जिसका नाम है संरचना तथा भू आकृति विज्ञान, इस चैप्टर का हम अध्ययन कर रहे थे। भाग एक का अध्ययन करने के पश्चात जिसमें हमने देखा बच्चों कि संरचना अर्थात इस भारत के अंदर जो विभिन्न प्रकार के जो संरचना किस प्रकार की है, चट्टानों की स्थिति किस प्रकार की है, भूमि की संरचना किस प्रकार की है। उसके पश्चात आज हम भाग दो में देखेंगे बच्चों कि भू आकृति किस प्रकार के यहाँ पर पाई जाती है। ठीक है, तो भारत के अंदर किस प्रकार की भूआकृति मिलती है और उसमें भी बच्चों देखेंगे कि किस प्रकार से हिमालय का आज हम अध्ययन करेंगे। तो बच्चों तैयार हो जाइए भू आकृति प्रदेश भारत में जानने के लिए। बच्चों, किसी स्थान की भूआकृति उसकी संरचना, प्रक्रिया और विकास की अवस्था का परिणाम है। भूआकृति हमने पिछले जो बच्चों भाग है, पिछली क्लास है, उसमें भी ये देखा था कि वहाँ की संरचना किस प्रकार की है, वहाँ के बेसिक जो चट्टाने हैं उनका निर्माण किन अवस्थाओं में हुआ था, उस बात पर ही वहाँ की उस स्थान की भूआकृति निर्भर करती है। उसकी संरचना किस प्रकार की है, ठीक है, उसकी प्रक्रिया कौन सी थी और वहाँ किस प्रकार का विकास की कौन सी अवस्थाएँ उस क्षेत्र की हुई, तब जाकर के वहाँ की भूआकृतियाँ उस पर निर्भर करती है। भारत के उच्चावाच एवं भौतिक स्वरूप में पर्याप्त विषमता मिलती है। एक अनुमान के अनुसार देश के समूचे क्षेत्रफल का लगभग 10.6 प्रतिशत भाग पर्वतों, 18.5 प्रतिशत पहाड़ियां, 27.7 प्रतिशत पठारों और शेष 43.2 प्रतिशत मैदानों के रूप में पाया जाता है। ये मोटा मोटा आइडिया हमारे सामने है कि किस प्रकार की जो भूआकृतियां भारत में विद्यमान है उनका क्या प्रतिशत है। तो भारत विविधता वाला देश है, ना केवल ज्योग्राफिकली यहाँ पर हम विविधता देखते हैं, बल्कि बच्चों विभिन्न प्रकार के बोली, भाषा, वेशभूषा, चाहे कल्चर की हम बात करें, चाहे जल की उपलब्धता की बात करें, चाहे जलवायु की स्थिति की विभिन्नता की बात करें, तो यहाँ पर विविधता भारत के अंदर बच्चों अलग-अलग क्षेत्रों में विविधता पाई जाती है। ठीक है, और यहाँ इसी को हम आगे बढ़ाते हैं कि किस प्रकार से यहाँ की जो भूआकृति है उसमें भी विविधता पाई जाती है। जहाँ एक और बच्चों हमारे भारत में पर्वत भी पाए जाते हैं, पहाड़ी भी पाई जाती है, पठार भी पाए जाते हैं, मैदान भी पाए जाते हैं, सभी प्रकार की भूआकृतियाँ यहाँ भारत में पाई जाती है। और यह एक उपमहाद्वीप की स्थिति बनाता है जो भारतीय उपमहाद्वीप कहलाता है। ठीक है बच्चों, अब भारतीय उपमहाद्वीप की यदि हम बात करें तो भारत और उसके पड़ोसी देश जैसे कि पाकिस्तान है, ठीक है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है और श्रीलंका है, ये पूरी तरीके से एक उपमहाद्वीप का क्षेत्र बनाते हैं जो कि तीन तरफ से हिमालय जैसी संरचना से और नीचे दक्षिण में किस प्रकार से, दक्षिण में बच्चों हिंद महासागर से घिरा हुआ है, तो एक पूरा आबद्ध संरचना बनाती है जिसे भारतीय उपमहाद्वीप हम कहते हैं।
उत्तर में हिमाच्छादित शिखर, विस्तृत घाटी, हिमानी, गहरे खड्ड, लंबायित घाटियां, गरजते जलप्रपात, घनी वनस्पति, सांस्कृतिक विविधताओं से संपन्न हिमालय की उत्तुंग श्रेणियां स्थित है। तो उत्तर में क्या है? उत्तर में बच्चों हिमालय, जो कि हजारों सालों से, हजारों सालों से हमारा प्रहरी है, हमारा रक्षक है। उत्तर से आने वाले आक्रांताओं से, पश्चिम से आने वाले आक्रांताओं, आक्रांताओं से बच्चों, साथ ही जो शीत लहरों से हमारी रक्षा करता है। तो हमारी प्रहरी के रूप में हिमालय पर्वत बिल्कुल लगातार रूप से खड़ा हुआ है। और यहाँ विभिन्न प्रकार की हमने यहाँ पर स्थलाकृतियाँ इसके रूप में देखी। साथ में हम ये भी देखते हैं कि भारत में धरातलीय विभिन्नताएं बहुत महत्वपूर्ण है। इसके उत्तर में एक बड़े क्षेत्र में ऊबड़ खाबड़ स्थलाकृति भी पाई जाती है। तो विभिन्न प्रकार की स्थलाकृति यहाँ पर मिलती है। इसमें हिमालय पर्वत श्रृंखलाएं हैं जिसमें अनेकों चोटियां, सुंदर घाटियां व महाखड्ड है। ठीक है, तो जो हिमालय के, हिमालय बच्चों हम इसी चैप्टर में, इसी भाग में देखेंगे कि हिमालय की स्थिति किस प्रकार से है, किस प्रकार की वहाँ पर चोटियाँ, गर्त, महाखड्ड आदि चीज़ें यहाँ पर पाई जाती है। और ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है भारत के लिए। हिमालय की स्थिति बच्चों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साथ ही में इसमें देखते हैं कि दक्षिण भारत एक स्थिर है, दक्षिण भारत एक स्थिर है, परंतु कटा फटा पठार है जहां अपर्दित चट्टान खंड और कगारों की भरमार है। मैंने बच्चों पिछली क्लास में भी बताया था कि भारतीय जो प्रायद्वीप है, भारतीय प्लेट के रूप में जब उत्तर की ओर उसका खिसकना हुआ और साथ में यूरेशियन प्लेट से जब जाकर के वो टकराया, टकराने के पश्चात हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो भारतीय जो प्लेट के अंदर जो भारतीय दक्षिण भारतीय जो पठार है, दक्षिण भारत है, प्रायद्वीप जो क्षेत्र है, यह स्थिर है, अपेक्षाकृत स्थिर है, लेकिन क्या है, कठोर है, अपर्दित है, क्योंकि सालों से, पुरातन काल से ही, हजारों सालों से वो वहां पर उस प्लेट के रूप में विद्यमान है। इन दोनों के बीच उत्तर भारत का विशाल मैदान है, जहां दक्षिण में, दक्षिण में बच्चों प्रायद्वीपीय भारत है, अर्थात जो पठारों की जो स्थिति है वो दक्षिण में है, उत्तर में हिमालय की स्थिति है और दोनों के मध्य में विशाल उत्तर भारत का मैदान है। तो यहाँ पर मुख्य रूप से तीन स्थिति हमने यहाँ पर देखी। इसी के साथ में हम इस मानचित्र में देखेंगे कि विभिन्न प्राकृतिक रूप से कौन-कौन सी स्थिति यहाँ पर देखने को मिलती है। पहला जो भाग है बच्चों, यहाँ हम देख सकते हैं कि हिमालय की स्थिति यहाँ पर किस प्रकार से है। पहले भाग के दौरान कि यहाँ वे पूरा क्षेत्र तलवार नुमा आकृति में, ठीक है, और यहाँ पर उत्तर पूर्वी पहाड़ियों के रूप में पहला भाग हिमालय के रूप में हमें प्राप्त होता है। दूसरा जो भाग है बच्चों वो उत्तरी मैदान के रूप में यहाँ पे दृश्यमान है, जो कि दक्षिण के पठार से लेकर के और हिमालय के बीच में स्थित है। और तीन प्रमुख नदियां भारत में, तीन प्रमुख नदियां सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के रूप में प्रवाहमान है। ठीक है बच्चों, जो कि हमने पिछली क्लास में भी बताया था कि जब प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के अनुसार जब हिमालय की उत्पत्ति हो रही थी तो उसी के दौरान ट्रेंच के रूप में अर्थात गर्त के रूप में यह स्थिति बनी और दोनों ओर से हिमालय से और नीचे अपने स्थल जो पठारी भाग है वहां से जो नदियों का प्रवाह हुआ तो आकर के यहाँ अपनी स्थिति बनाई। अर्थात बीच में उत्तर भारत का मैदान हुआ जो कि बच्चों तीन प्रमुख नदियां यहाँ पर विद्यमान है। साथ में जो तीसरा भाग है बच्चों वो दक्षिण पठारी क्षेत्र है जो कि दक्कन का पठार या दूसरे उसके पठार यहाँ पर शामिल किए जाते हैं, ठीक है। और जो चौथा भाग है बच्चों वो भारतीय महामरुस्थल के रूप में राजस्थान में, पश्चिमी राजस्थान में स्थित है भारतीय महामरुस्थल के रूप में। साथ ही बच्चों पांचवा जो भाग होगा वो तटीय मैदानों के रूप में होगा, जहां पश्चिमी तट और पूर्वी तट दो प्रमुख तटों की उपस्थिति यहां पर देखी जाती है। और छठे भाग के रूप में हम देख सकते हैं बच्चों कि विभिन्न द्वीपों की स्थिति भी यहां पर है। यहां पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह और यहां पर लक्षद्वीप जो प्रमुख द्वीप यहां पर पाए जाते हैं। इसके अलावा भी चाहे बच्चों तटीय जो द्वीप है उनकी स्थिति भी यहाँ पर पाई जाती है। तो इस प्रकार से विविधताओं से युक्त भारत जो यहाँ पर हमने प्राकृतिक रूप से इसका नक्शा देखा। अब यहां पर हम बच्चों देख सकते हैं कि पहले भाग के अंदर, पहले भाग के अंदर नंगा पर्वत से, यहां नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा तक, नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा तक एक तलवार नुमा आकृति में, चापाकार आकृति में हिमालय पर्वत का उत्थान हुआ, हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। अब बच्चों आप ये सोच सकते हो कि आखिर में ये हिमालय पर्वत जो है उसकी स्थिति इस प्रकार से यहां जाती हुई और कुछ विस्तारित रूप में, कुछ वैज्ञानिक इसको विस्तारित रूप में मानते हुए उत्तर पूर्वी पहाड़ियों के रूप में म्यांमार से आगे होते हुए अराकान योमा होता हुआ, यहाँ पर अराकान योमा म्यांमार में स्थित, यहाँ से होता हुआ अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो कि हमें द्वीप दिखाई देते हैं, वास्तव में यह बच्चों विस्तारित रूप से हिमालय की चोटियों का ही हिस्से हैं। वास्तविक रूप से हिमालय की जो निर्मित यहाँ पर चोटियां जो हैं, जो कि समुद्र में निमग-, निमज्जन के पश्चात यहाँ पर दिखाई देती है द्वीपों के रूप में, वो ही हिस्से हैं। अर्थात बच्चों यहाँ पर ये देखने वाली बात है कि हिमालय जो कि हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है विस्तारित रूप से म्यांमार के अराकान योमा होता हुआ यहाँ समुद्र में, हिंद महासागर में तक जाता है, ठीक है। और यहाँ पर पामीर की जो ग्रंथि है उसके रूप में यहाँ विभिन्न पहाड़ियां या विभिन्न श्रेणियां यहाँ पर निकली हुई है, ठीक है। यहाँ एक और हिंदुकुश श्रेणी, दूसरी ओर चीन में कुनलुन श्रेणी ये निकली हुई है। साथ ही पार हिमालय की जो हम आगे पढ़ेंगे बच्चों इसी में ही, पार हिमालय की जो श्रेणियां हैं, चाहे काराकोरम हो चाहे दूसरे प्रकार की हो, वो भी पामीर की ग्रंथि से निकली हुई प्रतीत होती है, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा पहला भाग हुआ। यहीं पर पाकिस्तान में सुलेमान श्रेणी, हिंदुकुश श्रेणी आदि प्रकार की श्रेणियां भी यहां पर स्थित है।
और बच्चों यह सिंधु नदी, सिंधु नदी जो कि यहां पर से निकलती है, निकलती हुई पाकिस्तान में प्रवेश कर जाती है। और इसके पांच प्रमुख नदियां जो है, पांच प्रमुख नदियां सिंधु नदी, झेलम नदी, रावी नदी, सतलज नदी, ठीक है, और चिनाब नदी, जो प्रमुख पांच नदियां हैं, इनके आधार पर इस उपजाऊ जो क्षेत्र है इसको पंजाब के नाम से जाना जाता है। पंजाब, पांच नदियों वाला जो क्षेत्र है उसे पंजाब कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहां पर पहले भाग में हमने देखा कि हिमालय है। दूसरे भाग में बच्चों हम देखेंगे कि उत्तरी जो मैदान है, जो उत्तरी मैदान है उसका निर्माण हुआ था। और निर्माण कैसे हुआ था कि जो भारतीय प्लेट थी, भारतीय प्लेट यूरेशियन प्लेट से जब टकराई, टकराने के बाद यहां पर बच्चों यहां पर हिमालय की उत्पत्ति हुई, लेकिन ट्रेंच के रूप में, खड्ड के रूप में, गर्त के रूप में यहां पर यह हिस्सा आया और दोनों ओर से, चाहे हिमालय से हुआ या फिर भारतीय प्लेट से हुआ, ठीक है, जिसे विंध्यन श्रेणी भी कह सकते हैं, इन कगारों के रूप में यहां से दोनों ओर से जो लाई गई जो नदियां हैं इनके तल छट्टों से इसका निर्माण हुआ है। इसका भी हम अध्ययन करेंगे। तीसरा जो भाग है बच्चों, यहां पर हम दक्षिण जो पठारी क्षेत्र है जिसमें मुख्यतः दक्कन का पठार मुख्य है और दूसरे प्रकार के क्षेत्र भी यहाँ पर मुख्य है। और यह जो पठारी जो क्षेत्र है, यह पुरातन जो पठार है बच्चों, ये दृढ़ है, स्थल है, ठीक है, स्थिर है, दृढ़ है। और इसका जो क्षेत्र है ये गारो खासी जयंतिया तक, यहां तक शिलोंग पठार तक जाता है। ठीक है, तो इसका जो क्षेत्र है ये इस प्रकार से यहां तक जाता है। तीस, ये हमारा तीसरा भाग हुआ और इसमें विभिन्न पठारों की स्थिति भी हम यहाँ पर देखेंगे। चौथे भाग के रूप में बच्चों भारतीय महामरुस्थल होने को तो बच्चों यह है जो भारतीय महामरुस्थल है ये दक्षिण पठारी क्षेत्र का ही हिस्सा है। ठीक है, जो पठारी क्षेत्र का हिस्सा है, लेकिन जलवायु परिवर्तन के पश्चात यहां पर शुष्क परिस्थितियां उत्पन्न हो गई और शुष्क परिस्थितियां उत्पन्न होने के कारण यह मरुस्थल बन गया। इसलिए इसको चौथा भाग बनाया हमने, जिसे नाम दिया भारतीय महामरुस्थल। ठीक है, थार का रेगिस्तान। और इसके पश्चात पांचवें, पांचवा जो होगा वो होगा तटीय मैदान। तटीय मैदान यहां पर बच्चों पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिमी तटीय मैदान, दो प्रकार से तटीय मैदान यहां पर उपस्थित होंगे। और छठा होगा यहां पर विभिन्न द्वीप समूह। तो इस प्रकार से बच्चों भूआकृति, भारत की जो भूआकृति है हमने छह भागों में इसको बांटा है। और बच्चों छहों भागों का यदि हम देखें, इसकी रूपरेखा देखें भूआकृतियों की, तो विभिन्न प्रकार की यहाँ पर विविधता पाई जाती है। अलग-अलग प्रकार की यहाँ पर चीजें हमें देखने को मिलेगी। ना केवल मृदा में, ना केवल मृदा में बच्चों, बल्कि खनिज संसाधनों से युक्त अनेक जो क्षेत्र है वो भी यहाँ पर दृश्यमान होंगे। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं हम कि भारतीय जो भूआकृति प्रदेश कौन-कौन से हैं। मोटे तौर पर बच्चों, मोटे तौर पर भारत को निम्नलिखित भूआकृतिक खंडों में बांटा जा सकता है। पहला है उत्तर तथा उत्तरी पूर्वी पर्वतमाला, जो कि मुख्यतः हिमालय से संबंधित है, ठीक है। दूसरा है उत्तरी भारत का मैदान, उत्तरी भारत का मैदान बच्चों। तीसरा है प्रायद्वीपीय पठार, जो प्रायद्वीपीय पठार है, जो पुरातन पठार है, स्थिर स्थिर है, दृढ़ है, ठीक है, जो कि प्लेट के रूप में आकर के यूरेशिया से टकराया था, वो प्रायद्वीपीय पठार के रूप में हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। चौथा है बच्चों भारतीय मरुस्थल, और पांचवा है तटीय मैदान, और छठा है द्वीप समूह। तो छह प्रमुख भागों में हमने इसे बांटा है, ठीक है, और अलग-अलग हम इसकी अध्ययन करेंगे। तो बच्चों पहला है उत्तर तथा उत्तर पूर्वी पर्वतमाला। उत्तर तथा उत्तर पूर्वी पर्वतमाला किस प्रकार से है, यहां हमने देखेंगे। उत्तर तथा उत्तर पूर्वी पर्वतमाला में हिमालय पर्वत और उत्तर पूर्वी पहाड़ियां शामिल हैं। हिमालय में कई समानांतर पर्वत श्रेणियां हैं। हिमालय में बच्चों कई समानांतर पर्वत श्रृंखलाएं या श्रेणियां हैं और यहाँ पर इनका भी हम अध्ययन करेंगे। इसमें वृहद हिमालय, पार हिमालय श्रृंखलाएं, मध्य हिमालय और शिवालिक प्रमुख श्रेणियां हैं। इनकी जो उत्पत्ति है बच्चों, दूसरी पुस्तक में हम वहां पर देखेंगे कि इनकी उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है। प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, प्लेट विवर्तनिक थ्योरी के अंतर्गत यहाँ तीन प्रकार की प्रमुख तीन प्रकार की जो श्रेणियां हैं उनका निर्माण हुआ है। साथ ही तीन श्रेणियों के पश्चात यहाँ पर जो मैदान है उसका निर्माण हुआ है और इसके पश्चात तिब्बत का मैदान, तिब्बत का मैदान और पार हिमालय, अर्थात हिमालय से भी पहले की जो श्रृंखलाएं हैं, जो पर्वतीय क्षेत्र है, उनका, उनको हम बोलते हैं पार हिमालय, जो कि हिमालय से पहले की स्थिति में थी। तो तीन प्रमुख श्रेणियां जो कि हिमालय की उत्पत्ति के दौरान हुई, जिसमें वृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक, ठीक है, वृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक तीन समानांतर श्रेणियों का निर्माण हुआ। उसके दक्षिण में मैदान है और उसके उत्तर में बच्चों पार हिमालय और तिब्बत का पठार स्थित है। ये तिब्बत का पठार और पार हिमालय की जो श्रेणियां हैं बच्चों, यह हिमालय से पहले की है, अर्थात हिमालय का जब निर्माण हुआ था उससे भी पहले की है, ठीक है बच्चों। यहाँ पर हमने ये चीज देखी। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में हिमालय की श्रेणियां उत्तर पश्चिम दिशा से दक्षिण पूर्व दिशा की ओर फैली है। उत्तर पश्चिम बच्चों, दिशाओं का ज्ञान तो आपको है ही, ये उत्तर दिशा है, ये दक्षिण दिशा है, ये पूर्व दिशा है और यह है पश्चिम दिशा है। दिशाओं का ज्ञान होना अति आवश्यक है। आप भूगोल के विद्यार्थी हो बच्चों, और यहाँ पर दिशा इस प्रकार से होती है, यह उत्तर दिशा है, ठीक है। अब यहाँ पर यह बताया हुआ है कि उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम अर्थात यहां से लेकर के उत्तर पश्चिम दिशा से दक्षिण पूर्व दिशा की ओर, ठीक है, तो यहां इस प्रकार की दिशा की ओर फैली हुई है, ठीक है। तो भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में, कहां पर? उत्तर पश्चिमी भाग में हिमालय की श्रेणियां उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व दिशा की ओर फैली हुई है, यह हमने मानचित्र में भी देखा था।
दार्जिलिंग और सिक्किम क्षेत्रों में ये श्रेणियां पूर्व पश्चिम दिशा में फैली है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में ये दक्षिण पश्चिम से उत्तर पश्चिम की ओर घूम जाती है। हमने बताया था बच्चों अभी कि किस प्रकार से यूं होती हुई और अरुणाचल प्रदेश से इस प्रकार से ये घूम जाती है। ठीक, मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर में ये पहाड़ियां उत्तर दक्षिण दिशा में फैली है। इस तरीके से उत्तर दक्षिण दिशा में मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर में उत्तर दक्षिण दिशा में फैली हुई हमें प्रतीत होती है। तो जिस तरीके से दबाव पड़ा बच्चों, भारतीय प्लेट का जिस तरीके से यूरेशियन प्लेट पर दबाव पड़ा, उसी तरीके से हिमालय की इन श्रेणियों का निर्माण हुआ है। ठीक है, तो यहां पर हम ये देख सकते हैं। वृहद हिमालय श्रृंखला, जिसे केंद्रीय अक्षीय श्रेणी भी कहा जाता है, मुख्य रूप से जिसे वृहद हिमालय कहते हैं उसे केंद्रीय अक्षीय श्रेणी भी कहते हैं, कि पूर्व पश्चिम लंबाई लगभग 2500 किलोमीटर तथा उत्तर से दक्षिण इसकी चौड़ाई 160 से 400 किलोमीटर है। तो मेनली यदि बच्चों बात करें हम तो हिमालय की जो लंबाई है वो कितने किलोमीटर है? 2500 किलोमीटर हिमालय की लंबाई है। 2500 किलोमीटर हिमालय की लंबाई है, जो कि कैसी, कौन सी वाली हिमालय की, वृहद हिमालय, जो कि मुख्य हिमालय जो माना जाता है, जिसे केंद्रीय अक्षीय श्रेणी भी कहते हैं, उसकी जो लंबाई है 2500 किलोमीटर है। नंगा पर्वत से नामचा बरवा तक इसकी लंबाई 2500 किलोमीटर के रूप में हमें प्राप्त होती है और चौड़ाई लगभग 160 से 400 किलोमीटर अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार की चौड़ाई यहाँ पर देखने को मिलती है बच्चों। हिमालय भारतीय उपमहाद्वीप तथा मध्य एवं पूर्वी एशिया के देशों के बीच एक मजबूत लंबी दीवार के रूप में खड़ा है। प्राकृतिक दीवार है बच्चों, ठीक है, प्राकृतिक दीवार है और सदियों से, हजारों लाखों सालों से भारत की सुरक्षा बनाए रखा है। उत्तर में प्रहरी के रूप में हमारा कार्य करता है। दक्षिण में, दक्षिण में हिंद महासागर बच्चों, दक्षिण में हिंद महासागर भारत माता के पैर को, चरण को स्पर्श करता है और उत्तर में यह क्या है, मजबूत दीवार के रूप में खड़ा हुआ प्रतीत होता है। और उत्तर से आने वाले जो आक्रांताओं है बच्चों, उत्तर से आने वाले जो आक्रमण है उनको रोकता है, सर्द हवाओं को भी रोकता है, इसलिए यह स्थानिक बिंदु है। ठीक है, इसलिए बच्चों यह हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जियोपॉलिटिकल इशू है। अर्थात यहाँ पर इसकी उपस्थिति, हिमालय की जो उपस्थिति है वो भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है बच्चों, हिमालय एक प्राकृतिक रोधक ही नहीं अपितु जलवायु, अपवाह इन सांस्कृतिक विभाजक भी है। सांस्कृतिक विभाजक का भी कार्य करता है। यहाँ पर भारतीय क्षेत्र को उत्तर से उत्तरी जो चीन है या फिर मैं बात करूं मध्य एशिया है, उसको विभाजक का कार्य करता है। और ना केवल जलवायु के रूप में बच्चों, अपवाह के रूप में अर्थात नदियों के रूप में, बल्कि सांस्कृतिक विभाजक का भी कार्य करता है और एक पूरे भारतीय उपमहाद्वीप को एक समूह के रूप में, एक सांस्कृतिक समूह के रूप में दिखाई देता है। जो पूरा भारतीय उपमहाद्वीप है बच्चों, वो एक ही सांस्कृतिक कुंड के रूप में हमें दृश्यमान होता है। समूचे भारतीय उपमहाद्वीप, चाहे वो पाकिस्तान हो, भारत हो, बांग्लादेश हो, नेपाल हो, भूटान हो या श्रीलंका हो, समूचे भारतीय उपमहाद्वीप को एक बनाए रखने में सहायक है। एक यहाँ की संस्कृति है, एक यहाँ का कल्चर है, एक यहाँ की बोली भाषा के रूप में, अर्थात जितनी भी बोलियां हैं बच्चों उसकी उत्पत्ति भी एक से ही हुई है। तो समूचे जो क्षेत्र को एक बनाए रखने में इस हिमालय की महत्वपूर्ण भूमिका है। हिमालय पर्वतमाला में भी अनेक क्षेत्रीय भिन्नता है। इसको भी यदि अध्ययन की दृष्टि से देखें तो अलग-अलग प्रकार की चीजें यहाँ पर दिखाई देती है। तो इसमें क्षेत्रीय विभिन्नताएं आती है, इसका हम अध्ययन करेंगे। उच्चावाच, पर्वत श्रेणियों के संरेखन और दूसरी भूआकृतियों के आधार पर हिमालय को निम्नलिखित उपखंडों में विभाजित किया जा सकता है। तो निम्नलिखित उपखंडों में विभाजित कर, कर सकते हैं बच्चों, जिससे कि हम इसके अच्छे से अध्ययन कर सकें। पहला है कश्मीर या उत्तरी पश्चिमी हिमालय, दूसरा है हिमाचल या उत्तरांचल हिमालय, तीसरा है दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय, चौथा है बच्चों अरुणाचल हिमालय और पांचवा है पूर्वी पहाड़ियां और पर्वत। तो पांच प्रमुख भागों में बांटा जा सकता है। और ये पांच जो भाग बनाए हैं बच्चों, यह भाग ना केवल भूआकृतियों के रूप में हिमालय की जो विभिन्न प्रदेशों को जो बांटा है उसके रूप में हम प्रादेशिक विभाजन मान सकते हैं, बल्कि इनके जो इनके अंदर विभिन्न प्रकार की जो चीजें हैं, चाहे वो प्राणी जगत हो या फिर वनस्पति जगत हो, चाहे पहाड़ों की ऊंचाइयां हो, यहाँ पर भी भिन्नताएं देखी जाती है। ठीक है, कल्चर में भी भारी भिन्नताएं इन पांचों क्षेत्रों में देखी जाती है। तो इनमें भी बच्चों विभाजन हम यहाँ पर कर सकते हैं। तो पहला है कश्मीर या उत्तर पश्चिमी हिमालय। अब कश्मीर जो हिमालय है या जिसे उत्तर पश्चिमी हिमालय हमने कहा, ये सिंधु नदी से लेकर के सतलज नदी का क्षेत्र माना जाता है। ठीक है, सिंधु नदी से सतलज नदी का, और इसमें भी अनेक पर्वत श्रेणियां हैं जैसे काराकोरम, लद्दाख और जास्कर और पीर पंजाल। अब बच्चों यहाँ पर हमने ये देखा कि विभिन्न श्रेणियां यहाँ पर बनी हुई हैं, अलग-अलग प्रकार की श्रेणियां, काराकोरम श्रेणी, लद्दाख श्रेणी, जास्कर श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी, विभिन्न श्रेणियां यहाँ पर बनी हुई हैं। यह हम यहाँ पर आगे देखेंगे कि कौन-कौन सी श्रेणियां। लेकिन यदि हम इसके प्रादेशिक विभाजन करें, इस प्रकार से प्रादेशिक विभाजन करें, तो यहाँ सभी श्रेणियां इस क्षेत्र में दिखाई देती है। अब बच्चों यहाँ पर कश्मीर हिमालय के उत्तर पूर्वी जो भाग है, यहाँ पर एक वृहद हिमालय और काराकोरम श्रेणियों के बीच स्थित एक ठंडा मरुस्थल पाया जाता है। ठंडा मरुस्थल है, लद्दाख मरुस्थल के रूप में हमें यहाँ पर मरुस्थल पाया जाता है, जो कि ठंडा मरुस्थल है। और कहाँ पर है? भारत में है। ठीक है, वृहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच विश्व प्रसिद्ध कश्मीर घाटी और डल झील है। जो कश्मीर जो घाटी है और जहां पर डल झील भी पाई जाती है बच्चों, वो किन के मध्य है? वृहद हिमालय और पीर पंजाल जो श्रेणी है उनके मध्य यह पाया जाता है।
दक्षिण एशिया की महत्वपूर्ण हिमानी नदियां बाल्टोरो और सियाचिन इसी प्रदेश में है। और सियाचिन हम जानते हैं बच्चों विश्व का सबसे ऊंचा जो युद्ध स्थल है वो सियाचिन है, ठीक है, तो वो भी इन्हीं क्षेत्रों में है। बाल्टोरो भी एक हिमानी नदी है। कश्मीर हिमालय करेवा के लिए भी प्रसिद्ध है, जहां जाफरान की खेती की जाती है। जो करेवा होता है बच्चों उसके लिए भी प्रसिद्ध है। वहां पर किस प्रकार की खेती करते हैं? जाफरान की खेती, ठीक है। अब करेवा क्या होता है? कश्मीर हिमालय में अनेक दर्रे जैसे करेवा, हिमनद, चिकनी मिट्टी और दूसरे पदार्थों का हिमोढ़ पर मोटी परत के रूप में जमाव है। तो जो जमाव है वहां पर, तो उसके लिए करेवा प्रकार की मिट्टी वहां पर पाई जाती है, ठीक है। एक प्रकार का हिमोढ़ के रूप में वहां पर जमाव पाया जाता है, वहां पर जाफरान की खेती की जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। वृहद हिमालय में जोजिला, पीर पंजाल में बनिहाल, जास्कर श्रेणी में फोटुला और लद्दाख श्रेणी में खरदुंगला जैसे महत्वपूर्ण दर्रे हैं। अब दर्रे यहाँ पर पाए जाते हैं। दर्रे क्या होते हैं बच्चों? दर्रे जो होते हैं वो किसी पर्वत पर्वत श्रेणी के बीच में से एक ऐसा स्थान होता है जहां पर आवागमन कर सकते हैं, ठीक है। अब महत्वपूर्ण जो दर्रे हैं वो कौन-कौन से हैं? वृहद हिमालय में जोजिला है, पीर पंजाल श्रेणी में बनियाल है, जास्कर श्रेणी में फोटुला है, ठीक है बच्चों, लद्दाख श्रेणी में खरदुंगला है। और ला आप देख रहे होंगे सब में ला आ रहा है, इसका मतलब क्या है? स्थानीय भाषा में वहां पर ला जो होता है उसे दर्रों को ला ही बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जोजिला, बनिहाल, फोटुला, खरदुंगला आदि महत्वपूर्ण दर्रे इन श्रेणियों में पाए जाते हैं, ठीक है। अब यदि हम बात करें झीलें, मीठे पानी की झील और खारे पानी की झील। यदि हम बात करें मीठे पानी की झील, अलवण अलवण जल की झीलें अर्थात मीठे पानी की झील, जैसे डल झील और वुलर झील, जो कैसी है? मीठे पानी की झील है। यहां तक तो ठीक था, लेकिन बच्चों आपको जानकर के ताजुब होगा कि इतनी ऊंचाई पर भी खारे पानी की झील है। आखिर इसका क्या कारण है कि इतनी ऊंचाई पर भी खारे पानी की झील है? जैसे कि पांगांग सो और सो मुरीरी भी इसी क्षेत्र में खारे पानी की झील है। तो कुछ वैज्ञानिक इसके बारे में बताते हैं बच्चों कि जब टेथिस सागर के से हिमालय का निर्माण हो रहा था तो वहां पर ये झीलें रह गई, ठीक है, खारे पानी की झीलें रह गई, वही वर्तमान में इस प्रकार की लवण जल झीलें पाई जाती है, ऐसा कुछ वैज्ञानिकों का मानना है, ठीक है। बाकी दूसरे वैज्ञानिक इसके बारे में दूसरी राय भी देते हैं। बाकी लेकिन बच्चों यहाँ पर लवण वाली झीलें अर्थात खारे पानी की झीलें भी पाई जाती है। सिंधु तथा इसकी सहायक नदियां झेलम, चेनाब इस क्षेत्र की अपवाहित करती है। तो इस क्षेत्र में जो महत्वपूर्ण जो नदियां है वो सिंधु नदी के साथ में झेलम और चेनाब भी प्रमुख नदियां यहाँ पर है, ठीक है बच्चों। कश्मीर और उत्तर पश्चिमी हिमालय विलक्षण सौंदर्य और खूबसूरत दृश्य स्थलों के लिए जाने जाते हैं। ये हम जानते हैं कि कश्मीर कश्मीर जो महत्वपूर्ण सौंदर्य यहाँ पर स्थल है, खूबसूरत दृश्य स्थल है, घूमने के लिए अक्सर लोग जाते हैं, ठीक है। और हिमालय की यही रोमांचक दृश्यावली पर्यटकों के लिए आकर्षक का केंद्र है। कुछ प्रसिद्ध तीर्थ स्थल जैसे वैष्णो देवी, अमरनाथ गुहा और चरार शरीफ भी यहीं पर स्थित है। बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर पर्यटन का क्षेत्र है, ठीक है। और लेकिन कुछ समस्याएं भी है, स्थानीय समस्याएं भी है, जो कि हमारे पड़ोसी देशों ने वहाँ एक समस्या क्रिएट कर दी है, जिसमें पाकिस्तान और चीन शामिल है, ठीक है। यहाँ बहुत से तीर्थ यात्री हर साल आते हैं। जम्मू और कश्मीर की राजधानी श्रीनगर झेलम नदी के किनारे स्थित है। श्रीनगर में डल झील एक रोचक प्राकृतिक स्थल है। तो जो श्रीनगर किसकी राजधानी है? जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर क्या है? केंद्र शासित जो प्रदेश है बच्चों जम्मू कश्मीर, और साथ में जो लद्दाख है वो भी क्या है? केंद्र शासित प्रदेश है। तो जम्मू कश्मीर की जो राजधानी है श्रीनगर, वह वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है? झेलम नदी के। एक नंबर का प्रश्न बन सकता है, तो हमें याद रखना है, मानचित्र में भी देखना है। और श्रीनगर में ही डल झील है। जो डल झील घूमने के लिए जाते हैं बच्चों, वो कहाँ पर है? श्रीनगर में ही स्थित है, ये हमें याद रखना है। कश्मीर घाटी में झेलम नदी युवावस्था में बहती है, तथापि नदीय स्थल रूप के विकास में प्रौढ़ावस्था में निर्मित होने वाली विशिष्ट आकृति विसर्पों का निर्माण करती है। कुछ विशिष्ट आकृति जैसे कि विसर्प जो होते हैं बच्चों, हमने दूसरी पुस्तक में देखेंगे वहां पर कि विसर्प जो होते हैं वो प्रौढ़ावस्था में निर्मित होते हैं। जो विसर्प होते हैं नदियों में, जो बच्चों विसर्प होते हैं वो प्रौढ़ावस्था की निशानी है। लेकिन जो झेलम नदी है वो युवावस्था में होने के बावजूद भी यहाँ पर इस प्रकार के जो स्थलाकृति है वो दिखाई देती है। अब बच्चों हिमालय से निकलने वाली जो ज़्यादातर नदियां है वो कैसी है? युवावस्था में। क्यों है? क्योंकि हिमालय अभी खुद युवावस्था में है, उनकी ऊंचाई लगातार बढ़ रही है। प्रदेश के दक्षिणी भाग में अनुदैर्ध्य घाटियां पाई जाती है जिन्हें दून कहा जाता है। इनमें जम्मू दून और पठानकोट दून प्रमुख है। तो यहाँ पर दून पाए जाते हैं, जो घाटियां जो होती है वो उन्हें दून कहते हैं। अब बच्चों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो पश्चिमी जो हिमालय है वहाँ पर विभिन्न प्रकार की श्रेणियां यहाँ पर स्थित है। वो कौन कौन सी श्रेणी है, आइए देखते हैं। हमने देखा बच्चों यहाँ पर काराकोरम श्रेणी जो कि पार हिमालय से संबंधित है, लद्दाख श्रेणी, ठीक है, कैलाश श्रेणी जो कि तिब्बत में स्थित है, यहाँ पर ही से सांगपो नदी जो कि आगे जाकर के, सांगपो नदी ही बच्चों आगे जाकर के ब्रह्मपुत्र नदी के रूप में प्राप्त होती है। यहाँ पर बच्चों नंगा पर्वत हमें दिखाई दे रहा है। नंगा पर्वत से स्टार्ट होता है हिमालय पर्वत की जो मुख्य, जो हिमालय पर्वत की वृहद हिमालय की जो श्रेणी है वो नंगा पर्वत से नामचा बरवा जो कि कहाँ पर है, वो अरुणाचल प्रदेश के सुदूर में स्थित है।
साथ में जास्कर श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी, यहाँ से निकलने वाली व्यास नदी और दक्षिण में शिवालिक श्रेणी। तो इस प्रकार से बच्चों शिवालिक श्रेणी, लघु हिमालय, वृहद हिमालय और पार हिमालय की स्थिति हमने यहाँ पर देखी, जो कि कंटिन्यू कंटिन्यू पैरेलल अर्थात समानांतर रूप में पाई जाती है, समानांतर रूप में पाई जाती है और पूरे आर पार यहाँ पर दिखाई देती है। यहाँ पर हिंदू कुश पर्वत बच्चों पामीर की ग्रंथि से निकला हुआ पाकिस्तान में दिखाई देता है। साथ में कुनलुन श्रेणी वो तिब्बत अर्थात चीन के अंदर दिखाई देती है, वो यहाँ से निकल रही है, ठीक है। और इन्हीं में से ही पांच जो पंजाब जिसके नाम पर था, पांच नदियां यहाँ से निकली हुई है। और विभिन्न दर्रे जिसे हमने सिपकीला, ठीक है, जोजिला, बारालाचाला आदि जो दर्रे हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं, जो विभिन्न श्रेणियों में स्थित है। अब दूसरा है बच्चों, यहाँ पर हम देखते हैं हिमाचल और उत्तरांचल हिमालय, जिसका नाम है हिमाचल और उत्तरांचल हिमालय। हिमालय का यह हिस्सा पश्चिम में रावी नदी और पूर्व में काली के बीच स्थित है। जो रावी नदी और काली के मध्य यहाँ पर यह स्थित है। यह भारत की दो मुख्य नदी तंत्रों सिंधु और गंगा द्वारा अपवाहित है। सिंधु नदी के द्वारा भी अपवाहित है यह क्षेत्र और गंगा नदी के द्वारा, दोनों प्रमुख नदी अपवाहित जो तंत्र है उनके द्वारा यह क्षेत्र अपवाहित है। इस प्रदेश के अंदर बहने वाली नदियां रावी, व्यास और सतलज सिंधु की सहायक नदियां हैं। रावी, ब्यास और सतलज सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं, जबकि यमुना और घाघरा जो नदी है जो गंगा नदी की सहायक नदियां है। तो दोनों जो नदी तंत्र है वो इस क्षेत्र में पाए जाते हैं, ठीक है। हिमाचल हिमालय का सुदूर उत्तरी भाग लद्दाख के ठंडे मरुस्थल का विस्तार है। जो सुदूर उत्तरी भाग है वो लद्दाख के ठंडे मरुस्थल का विस्तार है और लाहौल एवं स्पीति जिले के स्पीति उपमंडल में स्थित है। तो यहाँ पर भी ठंडा मरुस्थल का कुछ हिस्सा पाया जाता है, ठीक है, हिमालय, हिमाचल हिमालय में। हिमालय की तीनों मुख्य पर्वत श्रृंखलाएं वृहद हिमालय, लघु हिमालय, जिन्हें हिमाचल में धौलाधर और उत्तरांचल में नाग तीबा कहा जाता है। जो लघु हिमालय, आगे हम देखेंगे बच्चों इसी भाग में कि जो लघु हिमालय है, लघु हिमालय को हिमाचल प्रदेश में धौलाधर कहते हैं, धौलाधर श्रेणी, और उत्तरांचल जो क्षेत्र है वहां पर नाग भी नाग तीबा कहते हैं, ठीक है। तो नाग तीबा और धौलाधर इसके नाम हुए लघु हिमालय के। और उत्तर दक्षिण दिशा में फैली शिवालिक श्रेणी इस हिमालय खंड में स्थित है। तो बच्चों ये पूरी जितना हिमालय देखेंगे हम, हिमालय के तीनों जो समानांतर श्रेणी है, वृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक, ये तीनों समानांतर श्रेणी पूरी तरीके से हमें दिखाई देती है। और तीनों के निर्माण की स्थिति भी अलग-अलग है, अलग-अलग कालखंडों में इनका निर्माण हुआ है, जो कि दूसरी पुस्तक में हमने प्लेट विवर्तनी के सिद्धांत में बहुत अच्छे से बताया है, ठीक है।
लघु हिमालय में 1000 से 2000 मीटर ऊंचाई वाले पर्वत ब्रिटिश प्रशासन के लिए मुख्य आकर्षण के केंद्र रहे हैं। अब बच्चों यह क्यों रहे हैं, इसका कारण यह है कि ब्रिटिश जो लोग थे वो कहाँ से आए थे, ब्रिटेन से आए थे, यूरोप से आए थे। वहाँ सर्दी ज़्यादा पड़ती थी, ठीक है, वहाँ सर्दी ज़्यादा पड़ती थी। भारत में अपेक्षाकृत उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होने के कारण यहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ती है और ठंड कम पड़ती है, सर्दियाँ यहाँ पर का समय जो है कम है, ठीक है। अब ठंडे प्रदेशों को उन्होंने ढूंढना चालू किया। जब वो यहाँ पर आए तो गर्मियों के दिनों में उनसे गर्मी सहन नहीं हुई, तो उन्होंने अपने लिए ऐसे स्थान ढूंढे जहाँ पर तापमान कम हो, अपेक्षाकृत तापमान कम हो, और ऐसी ऊंचाई वाले स्थान जहां पर रहा जा सकता हो, लगभग 1000 से 2000 मीटर की ऊंचाई वाले स्थानों पर उन्होंने देखे और वहां पर नगर बनाना बसाना चालू कर दिया। तो ब्रिटिश नगर वहां पर बसे, जैसे कि धर्मशाला, मसूरी, कासोली, अल्मोड़ा, लैंसडाउन और रानीखेत इसी क्षेत्र में स्थित है। ये किसने बसाए हैं? ये अंग्रेजों ने बसाए हैं। क्यों बसाए हैं? क्योंकि उनसे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती थी। वो कहाँ से आए थे? वो ब्रिटेन से आए थे, वहाँ सर्दी ज़्यादा पड़ती थी, ठीक है। गर्मी बर्दाश्त नहीं होने के कारण वो ऐसे नगर जिन्होंने बसाए, उन्होंने जिसे पर्वत नगर कहा, जो वहाँ पर रह सके। इस क्षेत्र की दो महत्वपूर्ण स्थलाकृतियां शिवालिक और दून है। यहाँ स्थित कुछ महत्वपूर्ण दून चंडीगढ़ कालका का दून, नालागढ़ दून, देहरादून, हरी के दून तथा कोटा दून शामिल है। तो प्रमुख दून यहाँ पर स्थित है। इसमें देहरादून सबसे बड़ी घाटी है जिसकी लंबाई 35 से 45 किलोमीटर और चौड़ाई 22 से 25 किलोमीटर है। तो ये घाटियां है जिन्हें स्थानीय भाषा में दून कहते हैं और दून के साथ में इनका नामकरण कर दिया, ठीक है। चंडीगढ़ कालका का दून, नालागढ़ का दून, देहरादून, हरी के दून, कोटा दून आदि नाम दे दिया, जो कि क्या है, घाटियां होती है, ठीक है। वृहद हिमालय की घाटियों में भोटिया प्रजाति के लोग रहते हैं। जो वृहद हिमालय की जो घाटियां है वहां पर भोटिया प्रजाति के जो लोग रहते हैं और वो जो लोग होते हैं वो खाना बदोश होते हैं और ऋतु प्रवास करते हैं। बच्चों ऋतु प्रवास का मतलब होता है कि कि मौसम बदलने पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। अर्थात बच्चों क्या होता है कि यदि पर्वतों में, यहाँ पर्वतों में हम जानते हैं ऊंचाई पर ठंड ज़्यादा पड़ती है, ठीक है, ऊंचाई पर ठंड पड़ती है, इसलिए सर्दी के दिनों में, सर्दियों के दिनों में ये प्रजाति जो खाना बदोश प्रजाति होती है वो नीचे आ जाती है, ठीक है, पर्वतों से नीचे आ जाती है सर्दियों के दिनों में, क्योंकि तापमान यहाँ कम पाया जाता है, सर्दी अधिक पड़ती है, ठीक है, और गर्मियों में वापस ऊपर पर्वतों में चले जाते हैं। तो इस प्रकार से ऋतु प्रवास यह करते हैं।
जो ग्रीष्म ऋतु में बुग्याल ऊंचाई पर स्थित घास के जो मैदान है वहां पर, जिसे क्या कहते हैं, बुग्याल कहते हैं, में चले जाते हैं और शरद ऋतु में घाटियों में लौट आते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ऋतु प्रवास यहाँ पर देखे जाते हैं। प्रसिद्ध फूलों की घाटी भी इसी पर्वतीय क्षेत्र में स्थित है। गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ और हेमकुंड साहिब भी इसी इलाके में स्थित है। तो विभिन्न धार्मिक स्थान हैं यहाँ इसी क्षेत्रों में, ठीक है, और यहाँ पर लगातार रूप से यात्राएं भी, जिसे धार्मिक यात्रा कहते हैं, वो भी यहाँ पर लगातार रूप से होती है। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर हम देखते हैं पांच प्रयाग जो प्रमुख है। ठीक है, पांच प्रयाग यहाँ पर देखने को मिलता है हमें। देखो बच्चों, यहाँ पर देखने वाली बात है कि अलकनंदा नदी जो है वो बद्रीनाथ से निकलती है। बद्रीनाथ जो धाम है एक प्रकार का, वहां से निकलती है। और जो धौली गंगा है वो यहां से आती हुई विष्णु प्रयाग नामक स्थान पर दोनों मिल जाती है। ठीक है, ध्यान रहेगा हमें कि अलकनंदा जो नदी है वो धौली गंगा नदी पर कहां पर मिलती है, विष्णु प्रयाग नामक स्थान पर मिलती है। दोनों का यहां पर मिलन होता है। ठीक है, फिर ये आगे जाकर के नंदाकिनी जो नदी है वहां से उससे मिलती है, कहां पर, नंद प्रयाग में। दूसरा प्रयाग हो गया नंद प्रयाग। तो पहला प्रयाग था बच्चों विष्णु प्रयाग, जिसमें अलकनंदा और धौली गंगा नदी मिली, और दूसरा प्रयाग हो गया नंद प्रयाग, जिसमें अलकनंदा और नंदाग्नि नदी मिली आगे जाकर के। ठीक है, इसके पश्चात बच्चों जो तीसरा प्रयाग आएगा वो कर्ण प्रयाग के रूप में हमें प्राप्त होगा, जो कि अलकनंदा और पिंडार जो गंगा, पिंडार नदी है, जिसे पिंडार गंगा भी बोलते हैं, उनका मिलन स्थल है कर्ण प्रयाग में। ठीक है, ये तीसरा प्रयाग होगा। और चौथा जो प्रयाग होगा बच्चों वो अलकनंदा और मंदाकिनी नदी, वो कहां से निकलती है, केदारनाथ, ठीक है, वहां से निकलती है मंदाकिनी। वहां जब दोनों नदियां मिलती है उसे कहते हैं रुद्रप्रयाग स्थान पर। तो रुद्रप्रयाग स्थान पर मंदाकिनी और अलकनंदा नदी मिलती है। यह है बच्चों चौथा प्रयाग हो गया। और पांचवा प्रयाग है यह भागीरथी नदी, जो कि गंगोत्री नामक स्थान से निकलती है। गंगोत्री जो ग्लेशियर है वहां से निकलती है और वहां से निकल करके अलकनंदा नदी यहां तक आती हुई देवप्रयाग में, यहां पर देवप्रयाग में दोनों नदी मिल जाती है। पांचवा प्रयाग यह है। और यहीं से ही बच्चों, यहीं से ही भागीरथी और अलकनंदा दोनों नदी मिलकर के गंगा नदी के रूप में प्रवाहमान होती है। ठीक है, तो हमें ये समझ में आया कि गंगा नदी किस प्रकार से अलग-अलग नदियों से मिलकर के यहाँ पर पांच प्रयाग, प्रमुख जो पांच प्रयाग है वो यहाँ पर मिले। इसी प्रकार से जो यमुना नदी है वो आगे प्रयागराज में मिलकर के, प्रयागराज में यमुना नदी गंगा नदी में मिलती है, लेकिन पैरेलल चलती है, दोनों समानांतर, ठीक है, दोनों समानांतर चलती है प्रयागराज तक, वहां तक जाकर के गंगा नदी में मिल जाती है यमुना नदी। और ये कहां से निकलती है बच्चों, यमुनोत्री ग्लेशियर से। यमुनोत्री ग्लेशियर से यमुना नदी निकली और आगे चल करके प्रयागराज में दोनों पैरेलल चलती है प्रयागराज तक, दोनों समानांतर चलती है लगभग, और चल करके आगे प्रयागराज में गंगा नदी में ही यमुना नदी मिल जाती है, इसके सहायक नदी है। तो इस प्रकार से हमने पांच प्रयाग देखे, ठीक है बच्चों। इसके पश्चात देखते हैं तीसरा दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय। तीसरा है बच्चों दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय। यह कहाँ पाया जाता है? यह बच्चों नेपाल से पूर्व में, अर्थात इसके पश्चिम में नेपाल हिमालय है, तो नेपाल से पूर्व में है और पूर्व में भूटान हिमालय है। तो नेपाल हिमालय और भूटान हिमालय के मध्य में दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय स्थित है। यह एक छोटा परंतु हिमालय का बहुत महत्वपूर्ण भाग है, ठीक है। और इसी क्षेत्र में ही बच्चों, यही क्षेत्र में ही जो कि नेपाल हिमालय में स्थित है माउंट एवरेस्ट, जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, इसी के नजदीक यहाँ पर पाई जाती है। यहाँ तेज बहाव वाली तिस्ता नदी बहती है और कंचनजंगा जैसी ऊंची चोटियां और गहरी घाटियां पाई जाती है। कंचनजंगा ये भारत में स्थित है बच्चों, ठीक है। तो कंचनजंगा जैसी ऊंची चोटी मिलती है और गहरी घाटियां भी यहाँ पर पाई जाती, काफी ऊंचाई और गहराई यहाँ पर इस क्षेत्र में दिखाई देती है, ठीक है। इन पर्वतों के ऊंचे शिखरों पर लेपचा जनजाति और दक्षिणी भाग विशेषकर दार्जिलिंग हिमालय में मिश्रित जनसंख्या, जिसमें नेपाली, बंगाली और मध्य भारत की जनजातियां शामिल है, पाई जाती है। तो ऊंचे शिखरों पर लेपचा जनजाति मिलती है और दक्षिणी जो भाग है वहां पर मिली जुली जो जनसंख्या है वो पाई जाती है। विशेष रूप से जो बंगाली और नेपाली जो जनसंख्या है वो ज़्यादा पाई जाती है। यहाँ के प्राकृतिक दशाओं जैसे मध्यम ढाल, गहरी जीवाश्म युक्त मिट्टी, संपूर्ण वर्ष वर्षा का होना और मंद शीत ऋतु का फायदा उठाकर अंग्रेजों ने यहाँ चाय के बागान लगाए। तो चाय के बागान इसी क्षेत्र में लगाए, दार्जिलिंग के इसी क्षेत्र में, ठीक है। अब चाय की जो खेती की जाती है बच्चों, चाय की खेती के लिए प्रवाह होना चाहिए, ठीक है, ढलान होनी चाहिए, पहाड़ियों में यह होते हैं, ठीक है। तो यहाँ ये इसके लिए उपयुक्त जगह थी। उपयुक्त जगह क्या थी? इसकी जो प्राकृतिक दशाएं थी वो मध्यम ढाल थी, ठीक है। गहरी ढाल में यदि लंबवत ढाल होगी तो पानी जल्दी चला जाएगा, तो मध्यम ढाल थी, गहरी व जीवाश्मयुक्त मिट्टी थी, जीवाश्मयुक्त मिट्टी थी और गहरी मिट्टी थी। संपूर्ण वर्ष वर्षा का होना इस क्षेत्र में वर्षा अधिक मात्रा में होती है और मंद शीत ऋतु का फायदा उठाकर अंग्रेजों ने यहाँ चाय के बागान लगाए और काफी सक्सेस हुए। उस समय बच्चों चाय की जो खेती भारत में इस क्षेत्र में भरपूर मात्रा में की जाती थी और अंग्रेजों ने चाय के बड़े-बड़े बागान यहाँ पर लगाए और भरपूर आर्थिक फायदा उठाया। बाकी हिमालय से ये क्षेत्र भिन्न है क्योंकि यहाँ द्वार स्थलाकृतियां पाई जाती है जिनका उपयोग चाय बागान लगाने के लिए किया जाता है, ठीक है। चाय बागान यहाँ पर लिया जाता है। जो पश्चिम में बच्चों, पश्चिम में जिसे दून कहते थे, वहां यहाँ पूर्व क्षेत्र में द्वार कहते हैं।
सिक्किम और दार्जिलिंग हिमालय अपने रमणीय सौंदर्य, वनस्पति जात और प्राणी जात और आर्किड के लिए जाना जाता है। अब बच्चों यहाँ पर जो बातें हैं, इसकी विशेष बातें क्या है कि ये जो क्षेत्र है ये काफ़ी जैव विविधता वाला क्षेत्र है, काफ़ी जैव विविधता इस क्षेत्र में पाई जाती है और काफ़ी सौंदर्य युक्त ये क्षेत्र है। घूमने के हिसाब से, पर्यटन के हिसाब से काफ़ी रमणीय क्षेत्र है, लोग बाग यहाँ पर अच्छे प्रकार से घूमते हैं। ठीक है, अब चौथा है बच्चों अरुणाचल हिमालय। अगला है हमारा अरुणाचल हिमालय। यह पर्वत क्षेत्र भूटान हिमालय से लेकर पूर्व में डीफू दर्रे तक फैला है। जो डीफू दर्रा है अरुणाचल प्रदेश में सुदूर क्षेत्र में वहां पर तक फैला हुआ है। इस पर्वत श्रेणी की सामान्य दिशा दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व है। इस क्षेत्र की मुख्य चोटियों में कांगतू और नमचा बरवा शामिल है। मैंने बताया था बच्चों, जो महत्वपूर्ण जो चोटी है वो कांगतू और नामचा बरवा है, और नामचा बरवा जो है वो यहाँ तक हिमालय, जो वृहद हिमालय है वो यहाँ तक पाया जाता है। ये पर्वत श्रेणियां उत्तर से दक्षिण दिशा में तेज बहती हुई और गहरे गार्ज बनाने वाली नदियों द्वारा विच्छेदित होती है। इस क्षेत्र में जो नदियां है वो तेज बहती हुई दिखाई देती है और गहरे गार्ज यहाँ पर बनाते हैं अरुणाचल प्रदेश के इस क्षेत्र में। ठीक है बच्चों, नामचा बरवा को पार करने के बाद ब्रह्मपुत्र नदी एक गहरे गार्ज बनाती है। कामेंग, सुबन सुबनसरी, दिहांग, दिबांग और लोहित यहाँ की प्रमुख नदियां है। ये बारहमासी नदियां है और बहुत से जल प्रपात बनाती है, इसलिए यहाँ जल विद्युत उत्पादन की क्षमता बहुत ज़्यादा है। जल विद्युत उत्पादन की क्षमता अधिक होने के कारण बच्चों यह क्षेत्र जिसमें भूटान और नॉर्थ ईस्ट के जो क्षेत्र है, अरुणाचल प्रदेश आसपास का ये संपूर्ण जो क्षेत्र है, पूर्व उत्तर की जो पहाड़ियाँ है, यह विद्युत खासतौर से जल विद्युत के लिए बहुत प्रसिद्ध है और भारी मात्रा में भारत के जो पूर्वी क्षेत्र की जो विद्युत की आवश्यकता है बच्चों, यह पूरी करता है। ठीक है, अरुणाचल हिमालय की एक मुख्य विशेषता यह है कि यहाँ बहुत सी जनजातियां निवास करती है और जो जनजाति यहाँ पर निवास करती है उन्हीं के नाम के आधार पर उस क्षेत्र का नामकरण कर दिया जाता है। इस क्षेत्र में पश्चिम से पूर्व में बसी कुछ जनजातियां इस प्रकार है: मोनपा, डफला, अबोर, मिशमी, निसी और नागा, और इन्हीं के नाम पर इनका क्षेत्र का नामकरण या इनकी पहाड़ियों का नामकरण कर दिया जाता है। हम यहाँ पर यह भी देखते हैं कि जैसे कि नागा क्षेत्र, नागालैंड के अंदर नागा जो क्षेत्र है, निशी है, मिशमी पहाड़ी है, अबोर पहाड़ी है, मोनपा, डफला पहाड़ी आदि जो क्षेत्र है वो छोटी-छोटी यहाँ पर जनजातियां पाई जाती है और उन जनजातियों के नाम पर ही यहाँ पर क्षेत्र का नाम कर दिया जाता है। ज़्यादातर जनजातियां झूमिंग कृषि करती है क्योंकि पिछड़ी जनजातियां हैं। ठीक है, विकास में जो विकास बच्चों हुआ है उसमें काफ़ी पीछे रह गई है। ठीक है, लेकिन वर्तमान में इस पर भारी मात्रा में ध्यान दिया जा रहा है इस क्षेत्र पर और यहाँ पर कार्य भी किया जा रहा है। तो झूमिंग कृषि करते हैं जिसे स्थानांतरित कृषि, श्लेष और बर्न और कृषि भी कहा जाता है। ये स्थानांतरित कृषि भी कहते हैं या फिर श्लेष और बर्न, काटो और जलाओ, इसे कृषि कहते हैं।
यह जैव, यह क्षेत्र जैव विविधता में धनी है, जिसका संरक्षण देशज समुदायों ने किया है। बच्चों, यहाँ पर देखने वाली बात है कि जो हॉट स्पॉट जो बनाए थे, हॉट स्पॉट जो बनाए जाते हैं, जो भारत में जो प्रमुख हॉट स्पॉट है वो उसमें यह भी एक प्रमुख क्षेत्र है। पूर्वी हिमालय का जो ये क्षेत्र है ये प्रमुख हॉट स्पॉट है, ठीक है। तो यहाँ जैव विविधता भारी मात्रा में मिलती है। उबड़ खाबड़ स्थलाकृतियों के कारण यहाँ पर विभिन्न घाटियों के बीच परिवहन जुड़ाव लग, लगभग नाम मात्र का है, क्योंकि उबड़ खाबड़ क्षेत्र है, ठीक है, और घाटी बहुत ज़्यादा है, इस कारण से यहाँ संचार और परिवहन की सुविधा भारी समस्या का सामना यहाँ पर करना पड़ता है। और बच्चों, ट्रेन जैसी समस्या अर्थात रेलगाड़ियाँ यहाँ पर नाम मात्र की है, बहुत कम यहाँ पर रेल की पटरियाँ है। इसलिए अरुणाचल असम सीमा पर स्थित दुआर क्षेत्र से होकर ही यहाँ कारोबार किया जा सकता है। तो यह भी यहाँ पर समस्या देखी जाती है। अब बच्चों, इस चित्र में हम देख सकते हैं कि कौन-कौन सी चीजें कहाँ-कहाँ पर है। तो बच्चों, हम ये देख सकते हैं कि भूटान, ये भूटान के पास में यहाँ जेलपला और इसके पश्चिम में तिस्ता नदी बहती हुई, तिस्ता नदी जो बहती हुई आती है, यहाँ तिस्ता नदी इस प्रकार से आती है और बांग्लादेश में चली जाती है। यहाँ पर कंचनजंगा है बच्चों, नेपाल और सिक्किम के बीच में। ये सिक्किम है बच्चों, ये हमारा एक प्रदेश है सिक्किम, ठीक है। तो ये सिक्किम है और सिक्किम और नेपाल के मध्य में यहाँ पर कंचनजंगा जो कि क्या है, चोटी है, यहाँ पर पाई जाती है। साथ में बच्चों ये भी देखने को मिल रहा है हमें कि हिमालय पर्वत, यहाँ पर हिमालय पर्वत यहाँ आगे जाकर के नामचा बरवा तक और यहीं से, यहीं से सांगपो नदी जिसे आगे जाकर के दिहांग नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के रूप में हमें प्राप्त होती है, यहाँ से घूमती हुई टर्न करती हुई यहाँ आकर के और लोहित नदी आदि मिलकर के यहाँ ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ पर होती हुई आखिर में गंगा नदी में मिलकर के बांग्लादेश में चली जाती है। साथ में बच्चों ये भी देखने को मिल रहा है कि डाफला श्रेणी यहाँ पर है, बोमडीला एक दर्रा यहाँ पर पाया जाता है, बोमडीला, पटकाई बूम, ठीक है, यहाँ पर श्रेणी है, नागा श्रेणी है, मिजो श्रेणी है, गारो खासी जयंतिया श्रेणी है, जो कि जनजातियों के नाम के आधार पर यहाँ पर इनका नामकरण किया जाता है, मेघालय में स्थित है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो पूर्वी जो हिमालय है वो इसको हम यहाँ पर देख सकते हैं, समूची जो क्षेत्र है। लेकिन बच्चों यहाँ पर ये देखने वाली बात है कि गारो खासी जयंतिया, ठीक है, जिसे शिलांग पठार हम कहते हैं, यह हिमालय का भाग नहीं है, यह हिमालय का भाग नहीं है, यह बच्चों ये पठार का भाग है, पठारीय जो भाग है उसका क्षेत्र है, ठीक है। कार्बी एंगलोंग, यहाँ पर जो असम में कार्बी एंगलोंग नाम का जो, जो पठार है वो, वो भी इस पठार का भाग है, ठीक है। तो यह जो क्षेत्र है ये हिमालय का हिस्सा नहीं है, लेकिन पहाड़ियां तो है। अब आगे है बच्चों पूर्वी पहाड़ियां और पर्वत। हिमालय पर्वत के इस भाग में पहाड़ियों की दिशा उत्तर से दक्षिण है। यह पहाड़ियां विभिन्न स्थानीय नामों से जानी जाती है, जैसे कि हमने देखा उत्तर से दक्षिण यहाँ पर स्थित है। उत्तर में ये पटकाई बूम, नागा पहाड़ियां, मणिपुर पहाड़ियां और दक्षिण में मिजो और लुसाई पहाड़ियों के नाम से जानी जाती है। यह एक नीचे पहाड़ियों का क्षेत्र है जहां अनेक जनजातियां झूम या स्थानांतरित कृषि करती है और जिन जनजातियां यहाँ पर जो जनजातियां पाई जाती है उन्हीं के नाम पर इनका नामकरण कर दिया गया है। ठीक है बच्चों, यहाँ ज्यादातर पहाड़ियां छोटे बड़े नदी नालों द्वारा अलग होती है। बराक मणिपुर और मिजोरम की एक मुख्य नदी है। जो बराक नदी है बच्चों, यहाँ पर प्रमुख नदी है मणिपुर और मिजोरम की। ठीक है, और इस नदी पर नेशनल वाटरवे भी बनाया गया है बराक नदी में। ठीक है, तो मणिपुर घाटी के मध्य एक झील स्थित है जिसे लोकतक झील कहा जाता है। बहुत फेमस झील है बच्चों, ये बहुत फेमस झील है लोकतक झील। इसे बच्चों झूलती हुई झील भी कहते हैं, हैंगिंग लेक भी इसे बोलते हैं। ठीक है, और ये चारों ओर से पहाड़ियों से घिरी है, चारों ओर से पहाड़ियों से घिरी है। बहुत सुंदर दृश्यावली यहाँ पर दिखाई देती है और इसे हैंगिंग लेक बोलते हैं। ठीक है, मिजोरम जिसे मोलेसिस बेसिन कहते हैं, मोलेसिस बेसिन है बेसिकली, जिसे क्या, जिस कहां पर है, मिजोरम, मृदुल और असंगठित चट्टानों से बना है। तो इस प्रकार से यहां पर हमने उत्तर से दक्षिण दिशा में विभिन्न पहाड़ियों को देखा। नागालैंड में बहने वाली ज्यादातर नदियां ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। मिजोरम और मणिपुर की दो नदियां बराक नदी की सहायक नदी है, जो मेघना नदी की एक सहायक नदी। जो बराक नदी है वो किसकी सहायक है? मेघना नदी की सहायक है। ठीक है, तो यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की जो नदियां हैं, बहुत सारी नदियां इस क्षेत्र में पाई जाती है। ठीक है, मणिपुर के पूर्वी भाग में बहने वाली नदियां चिंदविन नदी की सहायक नदियां है, जो कि म्यांमार में बहने वाली इरावदी नदी की एक सहायक नदी है। म्यांमार में जो इरावदी नदी बहती है उसकी सहायक नदी है चिंदविन नदी। इसके पश्चात बच्चों हम देखते हैं कि हमने हिमालय का अनुदैर्ध्य विभाजन किस प्रकार से करेंगे। इससे पहले तो हमने देखा था हिमालय का प्रादेशिक विभाजन कैसे करेंगे, और यहां पर अब देखेंगे कि अनुदैर्ध्य विभाजन किस प्रकार से करेंगे। कि जो समानांतर श्रेणियां हैं बच्चों, समानांतर श्रेणियां बनी हुई है हिमालय की, वो किस प्रकार की कहां कहां पर स्थित है। इसमें पहली है नीचे से यदि हम दक्षिण से देखें, दक्षिण से यदि देखें तीन समानांतर श्रेणी बच्चों हमने देखी, वृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक। ठीक है, समानांतर श्रेणी। और इसके बाद, इसके बाद उत्तर में यहाँ पर पार हिमालय भी श्रेणियां दिखाई देती है। अब पार हिमालय जो है बच्चों वो हिमालय से पहले की श्रेणियां है, हिमालय बनने से पहले की अवस्था है। लेकिन तीनों जो बाकी ये तीनों श्रेणियां हैं ये समानांतर है, हिमालय के काल की श्रेणियां हैं। सबसे पहले वृहद हिमालय बना, फिर लघु हिमालय और जो शिवालिक उसके पश्चात बिल्कुल लेटेस्ट है।
तो हम दक्षिण से देखते हैं बच्चों, शिवालिक या उप हिमालय इसका नाम है। इसे बाह्य हिमालय भी कहा जाता है, जिसका दक्षिणी ढाल अपेक्षाकृत तीव्र है। जो दक्षिणी ढाल है, नीचे की साइड जो दक्षिणी ढाल होगा वो अपेक्षाकृत तीव्र है। इसे कई स्थानीय नामों से बोला जाता है, जैसे जम्मू, जम्मू पहाड़िया कहाँ बोलते हैं, जम्मू एवं कश्मीर में इसे जम्मू पहाड़िया बोलते हैं। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से इसको बोला जाता है। डूंडवा श्रेणी बोलते हैं उत्तराखंड में, चूरिया मुरिया पहाड़िया बोलते हैं बच्चों नेपाल में, दफला, मिरी, अबोर एवं मिशमी पहाड़िया बोलते हैं अरुणाचल प्रदेश में। तो यह जो शिवालिक जो श्रेणी है अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से बोली जाती है। इसके बाद बच्चों लघु हिमालय या हिमांचल जिसे हम कहते हैं, प्रमुख श्रेणियों में धौलाधर, पीर पंजाल, नाग टिब्बा, महाभारत श्रेणी और मसूरी श्रेणी उल्लेखनीय है। यहाँ इसकी जो श्रेणियां इस नाम से जानी जाती है। यहाँ पर पीर पंजाल तीन हजार चार सौ चौरानवे मीटर एवं बनिहाल दो हजार आठ सौ बत्तीस मीटर प्रमुख दर्रे हैं। तो यहाँ पर प्रमुख दर, जो दर्रे मिलेंगे लघु हिमालय में वो पीर पंजाल एवं बनिहाल है। लघु हिमालय का दक्षिणी ढाल खड़ा, असमान और नग्न है, जबकि उत्तरी ढाल मंद एवं घने वनों से ढका है। जो बच्चों इसका जो दक्षिणी ढाल है वो खड़ा है, असमान है, नग्न है, जबकि जो उत्तरी ढाल होगा वो मंद है और घने वनों से, काफी घने वन इस क्षेत्र में जो उत्तरी ढाल पर है वो पाए जाते हैं। ढालों के सहारे कई चरागाह क्षेत्र पाए जाते हैं, जिन्हें कश्मीर में मर्ग कहते हैं। कश्मीर में जो लघु हिमालय के जो ढाल है बच्चों, उनके सहारे चरागाह के क्षेत्र पाए जाते हैं। ठीक है, वहां पर चारा के क्षेत्र पाए जाते हैं, जिसे कश्मीर में मर्ग कहते हैं और उत्तराखंड में बुग्याल एवं पयार कहते हैं। ठीक है, इसे हमें याद कर लेना है बच्चों कि कश्मीर में जिसे मर्ग कहते हैं, जैसे कि गुलमर्ग, सोनमर्ग, तानमर्ग आदि। ठीक है, और उत्तराखंड में इसे बुग्याल एवं पयार के नाम से जाना जाता है। इसके बाद बच्चों तीसरी है महान हिमालय या हिमाद्री, जिसे महान हिमालय या हिमाद्री कहते हैं। यह हिमालय की सबसे उन्नत, अविच्छिन्न एवं सुदूर उत्तरी श्रेणी है। ये मुख्य श्रेणी यही है। ठीक है, इस श्रेणी चाप के आकार में पश्चिम में नंगा पर्वत 8126 मीटर जिसकी ऊंचाई है, यह चोटी से पूर्व में नामचा बरवा 7756 मीटर इस चोटी की ऊंचाई है, तक लगभग 2500 किलोमीटर की लंबाई में विस्तृत है। मैंने बताया था बच्चों कि यह नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा तक, नंगा पर्वत से लेकर के नामचा बरवा तक यह मुख्य जो श्रेणी है यह विस्तृत है लगभग 2500 किलोमीटर की लंबाई में। ठीक है, इस श्रेणी का अधिकांश भाग वर्ष भर बर्फ से ढका रहता है, जहां से कई हिमानियों का उद्भव होता है। ठीक है, काफी ऊंचाई पर होने के कारण यह हिमानियों से ढका रहता है, वर्ष भर बर्फ से रहता है ढका हुआ।
अब नेक्स्ट है बच्चों हिमालय पार या टेथिस हिमालय, ठीक है, हिमालय पार जो कि हिमालय से पहले की श्रेणियां, हिमालय से पहले की पर्वत क्षेत्र है। इसे तिब्बती हिमालय भी कहा जाता है। इसकी चौड़ाई लगभग 40 किलोमीटर एवं लंबाई नौ सौ पैंसठ किलोमीटर पाई जाती है, जिसमें काराकोरम, बच्चों देखने वाली बात है कि काराकोरम, लद्दाख एवं कैलाश श्रेणियां सम्मिलित की जाती है पार हिमालय के अंदर, ठीक है, जिसे टेथिस हिमालय भी बोला जाता है। तो इस तरीके से बच्चों हमने इसका दोनों प्रकार से विभाजन किया, अनुदैर्ध्य विभाजन भी किया और प्रादेशिक विभाजन भी किया। और इस प्रकार से हिमालय जो क्षेत्र है बच्चों काफी विस्तृत है, भारत के लिए काफी इंपॉर्टेंट है और भारत की जलवायु भी बच्चों इससे भारी मात्रा में प्रभावित होती है, ठीक है। तो आज की क्लास में हमने हिमालय पढ़ा, अगली क्लास में बच्चों हम उत्तर का विशाल मैदान पढ़ेंगे। धन्यवाद बच्चों।